हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटीब के चेरेल में अगर दोस्तों आप जानना चाहते हैं कि आप अगर अपने फोन पर स्क्रिंसोर्ट ले रहे हैं और आपको पता नहीं है कि आपके फोन में स्क्रिंसोर्ट का जो फोटो रहता है वो कहाँ पर save रहता है वो पता नहीं आपको तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पता लगा पाएंगे तो वो मैं पूरा proof के साथ आपको दिखाऊंगा तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर दोस्तो आपको पता करना है कि screen shot कहाँ पर save रहता है तो सबसे पहले मैं आपको screen shot लेके दिखा देता हूँ जैसे ही मैं इस तरीके से slide करता हूँ मेरे phone पर screen shot हो जाती है अब यहाँ पर आपको पता करना है कि screen shot कहाँ पर save रहता है तो यहाँ पर आपको अपने phone पर gallery को open करना है, इस तरीगे से album वाले option पर आना है, उसके बाद यहाँ पर आपको जो है, इस तरीगे से जो है screenshot करके एक option आजाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह वाला option आजाएगा तो आप उसको open करिए, open करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी आपने अभी अभी screenshot लिया है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पर show कर रहा है, तो इस तरीगे से आपको screenshot का अलग से आपको जो है folder में देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको जो भी screenshot रहेगा वो save ह होता है तो इस तरीके से आप से भी लोग जो है अपने फोन पर पता लगा सकते हैं दोस्तों कि आपके फोन पर स्क्रिन सौर्ट कहां पर सेव हुआ है ओके तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए